नमस्कार। इस सप्ताह की शुरुआत हम भगवान श्री गणेश के मंत्रों से करेंगे और ये मंत्र अगर आप भी अपने जीवन में प्रयोग में लाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सफलता मिल सकती है। भगवान गणेश को प्रसन्न करने के लिए हमें कौन सा मंत्र पढ़ना चाहिए? वो मंत्र है ओम ग गणपतये नमः। यह मंत्र गणपति की पूजा के लिए और आराधना में भी प्रयोग कर सकते हैं जो लोग भगवान गणपति की पूजा करते हैं। और यह मंत्र विघ्न निवारण में भी सहायक है, यानी आपके जीवन में जो भी परेशानियां विघ्न आती हैं उनको दूर करने के लिए भी आप सभी लोग इस मंत्र को पढ़ सकते हैं नियम पूर्वक। दूसरा मंत्र है ओम वक्रतुंडाय नमः। यह मंत्र बुरी नजर से आपको मुक्ति दिलाता है, रिद्धि सिद्धि धन दौलत धन प्राप्ति में सहायक होता है। तो जिनको भी नजर लग जाती है, जिनको भी तंत्र मंत्र का प्रयोग का भय रहता है, उनको ये मंत्र पढ़ना चाहिए। रिद्धि सिद्धि यानी पैसा चाहिए, धन चाहिए, तो भी आप इस मंत्र को पढ़ सकते हैं नियम पूर्वक। तीसरा सरल मंत्र है ओम गणपतये नमः। यह मंत्र विद्या यानी बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, जिनको विद्या चाहिए, बुद्धि दिमाग तेज चाहिए और शांति की प्राप्ति यानी दिमाग में चल रही जो उलझन होती है उस उससे निवारण और शक्ति यानी ताकत के लिए भी बहुत अच्छा है। जब आप निर्बल हो जाते हैं, असहाय हो जाते हैं, आपको कोई सहारा नहीं मिलता, तब आप इस मंत्र को पढ़ें तो ये आपको विद्या बढ़ाएगा, आपकी आपकी बुद्धि को तेज करेगा, आपको शक्ति भी देगा और आपको साहसी भी बनाएगा ये मंत्र। और शुभ कार्यों की सुरक्षा भी करता है, यानी कि आपके जो शुभ काम हैं जब आप इस मंत्र को पढ़कर करते हैं तो उस कामों में विघ्न नहीं पड़ता। जैसे बच्चे पढ़ाई करते समय अगर इस मंत्र को पढ़ लें शुरू में तो उनकी पढ़ाई में विघ्न नहीं पड़ेगा, कि उनका माइंड डाइवर्ट नहीं होगा, दिमाग में बुरे विचार नहीं आएंगे। जब आप आ, किसी बुद्धि वाला काम करते हैं, कोई भी डिसीजन लेते हैं तो सही डिसीजन ले पाएंगे। तो ये तीन मंत्र थे, इन तीन मंत्रों का किस किस जगह पे आप प्रयोग करें तो ये मैंने आपको बताया। लेकिन मंत्र पढ़ते समय कुछ बातों का ख्याल भी रखा जाता है कि मंत्र सच्चे मन से पढ़ें, मनसा वाचा कर्मा, यानी मंत्र पढ़ते समय सिर्फ मंत्र पर ध्यान होना चाहिए। जो पढ़ रहे हैं वो सही तरीके से पढ़ें, कम पढ़ें ज़्यादा पढ़ें, लेकिन सही पढ़ें।
और पूरा ध्यान मंत्र की तरफ हो तो ही रिजल्ट मिलते हैं। हम बात करने वाले हैं 16 दिसंबर से 23 दिसंबर तक की। इन दिनों में, इन सात दिनों में आपके साथ क्या घटित होगा, अच्छा या बुरा, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। चलिए आइए शुभारंभ करते हैं भगवान श्री गणेश का नाम लेते हुए। अब आप सभी लोग एक प्रश्न का उत्तर देंगे कमेंट बॉक्स में कि भगवान गणेश के माता-पिता का क्या नाम है। इसका उत्तर आप सभी को देना है। हम बात करते हैं आपकी राशि की कि आपकी राशि के लिए ये सप्ताह कैसा बीतने वाला है। आइए जानते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे वृषभ राशि की। 16-17 तारीख को आप दुगने जोश के साथ सभी कामों में लग जाएंगे। प्रेम और रोमांस में आप बहुत आगे होंगे। आपकी जो प्राइवेट, अपनी आपकी जो निजी जिंदगी है वो बहुत खूबसूरत होगी और आप निजी और स-, और निजी और रचनात्मक मोर्चे पर खरे उतरेंगे। आप सभी क्षेत्र में खरे उतरेंगे। 18 और 19 तारीख को समाज के कार्यों में लगे रहेंगे। साथ ही साथ जरूरतमंद व्यक्ति की मदद भी करेंगे। आपके सहकर्मी आपको बढ़ावा देंगे। कम मेहनत में अधिक धन की प्राप्ति होगी, अधिक विद्या की प्राप्ति होगी। गुरुजनों से या आपके जो पेरेंट्स हैं उनका, या आपके जो दादा दादी हैं या बुजुर्ग हैं उनका आशीर्वाद मिलेगा। 20-21 तारीख को सरकारी कामकाज निपटते चले जाएंगे। नौकरी आपकी अच्छी चलेगी, आपको कोई प्रॉफिट हो सकता है नौकरी में, कोई बोनस मिल सकता है, इंक्रीमेंट मिल सकता है। पत्नी के साथ यानी जीवन साथी के साथ आप कहीं घूमने फिरने का प्रोग्राम बना सकते हैं। 22 और 23 तारीख को समय सही नहीं है। व्यर्थ के कामों में समय को बर्बाद ना करें। सारे कार्य खटाई में पड़ जाएंगे, यानी कि बीच में पड़ के अधूरे रह जाएंगे। सावधानी रखनी होगी। वृषभ राशि के जातकों की, की आर्थिक स्थिति में सुधार होगा इस सप्ताह में। माता-पिता और परिवार के साथ आप वक्त बिताएंगे। पति-पत्नी के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। इस सप्ताह में मन कुछ अध्यात्म की तरफ ज्यादा जुड़ेगा और परिवार के लिए भी आप पूरा वक्त निकालेंगे। इस पूरे सप्ताह में आपको ध्यान ये देना है कि आप अपने जरूरी कामों की तरफ ज्यादा ध्यान दें, व्यर्थ के कामों में अपने दिमाग को ना लगाएं। आपको आपके दोस्त, आपके चाहने वाले इधर-उधर की बातों में उलझाने की कोशिश करेंगे, जिससे आपको बचने की आवश्यकता होगी। अगर आप व्यापार पार्टनरशिप में करते हैं तो धन के लेन देन में खूब सावधानी रखिएगा। आंख मूंद कर किसी पे भरोसा ना करें। वृषभ राशि के जातकों को इस सप्ताह वाहन बहुत सावधानी पूर्वक चलाना है। कोई अनदेखी हो सकती है। साथ ही साथ किसी भी नियम को, कानूनी नियम को ना तोड़ें। कोई भी सरकारी नियम है, चाहे वो वाहन से संबंधित हो या कोई अन्य नि-, अ, संबंधित हो, उसे ना तोड़ें, वरना आपको आर्थिक हानि का सामना करना पड़ेगा। प्रेम संबंध में धीरे-धीरे आप आगे बढ़ें, अपने पार्टनर को वक्त दें, एकदम से आप उनसे किसी चीज़ की उम्मीद ना रखें। वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए एक दूसरे की कद्र करनी पड़ेगी।
आप मकान खरीद सकते हैं, आप परिवार में कुछ नई प्रॉपर्टी ला सकते हैं या नया वाहन ले सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए ये सप्ताह अच्छा बीतेगा। घर परिवार की जो चिंताएं हैं वो दूर होंगी। आपकी आपके घर में आपका किसी से वाद विवाद हो सकता है घर के अंदर ही, लेकिन जल्द ही वो वाद विवाद खत्म भी हो जाएगा। माता पिता से आपको पूरा प्यार और आशीर्वाद मिलेगा। और नौकरी पेशा लोगों की जो भी ज़िंदगी है उनमें काम तो ज़्यादा होगा, लेकिन आप इस पूरे सप्ताह में काम को एंजॉय करेंगे। छोटे मोटे अतिरिक्त कार्य भी आपको करने पड़ सकते हैं अपने कार्य क्षेत्र में, लेकिन आपके परिश्रम में कोई कमी नहीं रहेगी। कार्य क्षेत्र में जो आपके विरोधी हैं उनसे आपको सतर्क रहना होगा और वो आपका काम बिगाड़ने की कोशिश करेंगे, आपके काम में टांग अड़ाएंगे। तो कुल मिलाकर सप्ताह आपके लिए अच्छा है, बहुत ही अच्छी शुरुआत है इस सप्ताह की और अंत भी बहुत अच्छा है। आप गुलाबी रंग का प्रयोग इस सप्ताह में करें। जब भी आप गुलाबी रंग का प्रयोग करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा गुलाबी रंग। सेवेंटी परसेंट शुभ परिणाम दे रहा है सप्ताह। सात नंबर लकी है। माँ दुर्गा की पूजा करने से और अपने घर में जो बड़ी महिलाएं हैं उनका आशीर्वाद लेने से ये सप्ताह बहुत अच्छा होगा। माँ दुर्गा की उपासना करें, किसी भी स्वरूप की उपासना करें, यानी देवी की उपासना से आपका भाग्य चमकेगा इस सप्ताह में। बहुत सारे ऐसे रत्न भी हैं जिनको धारण करने से आपकी किस्मत चमकती है। उन्हीं में से एक रत्न के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। इस रत्न को पहनने से कैसे आपकी किस्मत चमक सकती है। पैसा एक वो चीज है जिसकी जरूरत सबको है, गरीब को भी अमीर को भी। जो अमीर है वो और अमीर बनना चाहता है, जो गरीब है उसकी तो मजबूरी है कि वो अमीर बनना ही चाहता है। आप कहीं छोटी नौकरी कर रहे हैं, आपकी सैलरी पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार है और आप चाहते हैं कि मेरी सैलरी लाखों हो जाए। मैं मेहनत तो लाखों वाली करता हूँ लेकिन लक्ष्मी फिर भी नहीं आती। आप बहुत बड़ा बिजनेस कर रहे हैं, करोड़ों का बिजनेस करते हैं, लेकिन करते करोड़ों का है, महीने के अंत में बचा पाते हैं हजारों में। देखने में बिजनेस बहुत बड़ा है लेकिन लक्ष्मी नहीं आती। तो आप सभी लोग जो लोग परेशान हैं कि मेहनत कर रहे हैं और लक्ष्मी जी नहीं आ रही हैं, लक्ष्मी जी रूठ गई हैं, यानी कि आते ही खर्चे तैयार होते हैं या हमारा बैंक बैलेंस जीरो होता जा रहा है, रोज कमाते हैं रोज खाते हैं, महीने के आखिर में खाली हो जाते हैं। तो ये पायराइट पत्थर आपके लिए है। ये पायराइट पत्थर जब आप गले में पहनेंगे, देखिए मैंने भी चैन में पहना हुआ है, तो ये पत्थर जो है लक्ष्मी को रोकता है। लक्ष्मी जी जो आएंगी उसको रोकेगा, उसको फिजूल में खर्च नहीं होने देगा। ये पत्थर आपने जो सौ रुपए की मेहनत करी है, हजार रुपए की मेहनत करी, तो आपको सौ में सौ रुपया मिले, आपकी मेहनत का पूरा फल दिलाता है।
ये पत्थर जब आपके पास होता है तो आपकी तिजोरी खाली नहीं होती है, कभी भी तिजोरी खाली नहीं होगी। ये पत्थर माँ लक्ष्मी को सबसे प्रिय है। जिस जिस व्यक्ति के गले में ये पत्थर है या अंगूठी में ये पत्थर है, माँ लक्ष्मी उससे कभी नाराज़ नहीं हो सकती, माँ लक्ष्मी उससे कभी परेशान नहीं कर सकती। इस पत्थर को पहनने के बाद और इसके साथ मैं आपको एक और फ्री पत्थर दे रहा हूँ, वन प्लस वन, एक चांदी के लॉकेट में होगा, एक लूज होगा। इसको अपनी तिजोरी में रख दीजिएगा, यकीन मानिए आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं होगी, पैसों से भरी रहेगी। तो इस पत्थर का सिर्फ एक ही फ़ायदा नहीं, अनेक फ़ायदे हैं, लेकिन अगर आप गरीब हैं तो ये पत्थर आपको अमीर ज़रूर बना सकता है। तो आज ही इस पत्थर को पहनिए, एल सिक्स लिखकर ऑर्डर करिए, इसकी कीमत है पच्चीस सौ रुपये। यकीन मानिए इस पत्थर में वो दम है जो आपको बड़ा आदमी बना देगी। एल सिक्स लिखकर WhatsApp करिए, पेमेंट करिए और एक के साथ एक पत्थर फ्री पाइए और जीवन में हमेशा हमेशा के लिए गरीबी को भूल जाइए। अभी ऑर्डर करिए, एल सिक्स लिखकर या फ़ोन करिए।